Hello Friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बहुत ही बेसिक चीज़ के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। हम डिस्कस करने वाले हैं कन्वेयर बेल्ट एडजस्टिंग के बारे में। कन्वेयर बेल्ट वन साइडेड हो जाना, कन्वेयर बेल्ट स्वे हो जाना, ये एक कॉमन प्रॉब्लम है अगर आप कन्वेयर बेल्ट को यूज़ कर रहे हैं तो। कन्वेयर बेल्ट का स्वे हो जाना, एक साइड हो जाना, यानी कि कन्वेयर बेल्ट पुल्ली के सेंटर में ना हो करके या तो इस साइड या तो उस साइड चली जाती है, क्योंकि वो कंटिन्यूस रनिंग कंडीशन में है। तो ऐसे कंडीशन में उसको कैसे एडजस्ट करना है, इसके बारे में इस वीडियो में हम जानेंगे। तो बने रहेगा वीडियो में अंत तक। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, जो कन्वेयर बेल्ट होता है उसे उसकी टेल पुल्ली की मदद से एडजस्ट किया जाता है। आपने देखा होगा कन्वेयर बेल्ट के टेल पुल्ली में एडजस्टिंग फ्रेम लगा होता है, यानी कि उसमें लंबे लंबे बोल्ट्स लगे होते हैं, थ्रेडेड स्टड बोल्ट्स लगे होते हैं, है ना। और जो कि जिसको अगर हम टाइट या लूज़ करेंगे तो पूरा का पूरा टेल पुल्ली का ब्लॉक और उसका जो शाफ्ट है टेल पुल्ली, वो ही आगे पीछे मूवमेंट करने लगता है। तो इसी की सहायता से कन्वेयर बेल्ट को एडजस्ट किया जाता है सेंटर पे। अब चलिए मैं आपको बताता हूँ कि कैसे किया जाता है। सपोज़ हम एग्जांपल मान लेते हैं लेफ्ट हैंड साइड वाला, ये इमेज देखिए आप, ये जो कन्वेयर बेल्ट है इसमें मान लेते हैं हम अगर हमारा जो कन्वेयर बेल्ट है वो लेफ्ट हैंड साइड में ज़्यादा चला गया है तो हम उसको कैसे सेंटर में लाएंगे। तो देखिए, उसको सेंटर में लाने के लिए दो तरीका है। आप क्या करें, जो लेफ्ट हैंड साइड वाला पुल्ली का जो शाफ्ट है, पुल्ली को लेफ्ट हैंड साइड में उसी बोल्ट, स्टड बोल्ट की मदद से टेंशन दें, यानी कि पीछे की तरफ खींचें। अगर आप पीछे में खड़े हैं वहाँ से आप देखें तो पीछे की तरफ हल्का सा खींचे, पहले हाफ थ्रेड आपने स्टड बोल्ट का करें, फुल करें, ऐसा करके धीरे धीरे करें इस प्रोसीजर को। ज़्यादा फास्ट करने की कोशिश ना करें। ज़्यादा फास्ट करेंगे तो आपका कन्वेयर बेल्ट तुरंत अपोजिट साइड में चला जाएगा। और कन्वेयर बेल्ट को सेट करने के लिए बहुत ही धीरे से आपको ये सारे प्रोसीजर जो हैं उसको फॉलो अप करने हैं। तो पहला तरीका ये हो गया, आपको जिस साइड बेल्ट चला गया है उस साइड के पुल्ली को टेंशन देना, यानी पीछे की तरफ खींचना है, ठीक है। दूसरा एक और तरीका है, दूसरा ये है कि जिस साइड से कन्वेयर बेल्ट गया है, यानी कि यहाँ पर अगर कन्वेयर बेल्ट लेफ्ट की तरफ चला गया है तो आपको राइट साइड का जो पुल्ली है उसको आगे की तरफ शिफ्ट करना है, हल्का सा आगे की तरफ, मतलब हेड पुल्ली के साइड में उसी बोल्ट्स, स्टड बोल्ट्स की मदद से हल्का सा आपको आगे की तरफ शिफ्ट करना है। ये दोनों प्रोसीजर में से किसी भी एक प्रोसीजर को अगर आप फॉलो करेंगे तो आपका कन्वेयर बेल्ट अगर लेफ्ट हैंड साइड में चला गया होगा तो वो धीरे धीरे राइट हैंड साइड में आने लग जाएगा। और इस प्रोसीजर को करें थोड़ी देर तक और ऑब्जर्वेशन करते रहें कि कन्वेयर बेल्ट कितना आपका जो है मूवमेंट कर रहा है। थोड़ा सा टाइम लगता है कन्वेयर बेल्ट एडजस्ट करने के लिए। और हाई आर पी एम वाला यानी हाई स्पीड वाला अगर आपका कन्वेयर बेल्ट है तो आपको ये प्रोसीजर को बहुत ही ध्यान से करना है। बहुत हल्के हल्के मूवमेंट दे करके आपको टेल पुल्ली को आगे पीछे ऐसे एडजस्ट करना है धीरे से, क्योंकि हाई स्पीड वाला जो कन्वेयर बेल्ट है उसमें बहुत जल्दी कन्वेयर बेल्ट मूव करता है एक पोजीशन से दूसरे पोजीशन में। तो जब आप एडजस्ट करेंगे देखेंगे धीरे धीरे वो सेंटर में आ रहा है, है ना, और फिर लगेगा आपको कि और ज़्यादा जा रहा है सेंटर से, राइट साइड में चला गया है, लेफ्ट साइड में था तो तो उसको क्या करेंगे, वापस हल्का सा कम कर देंगे। तो इस तरीके से हीट एंड ट्रायल मेथड से आपको कन्वेयर बेल्ट को एडजस्ट करना होता है सेंटर पे। रनिंग कन्वेयर बेल्ट को आप इस प्रोसीजर की मदद से एडजस्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये एक बेसिक जानकारी थी। बहुत सारे जो फ्रेंड्स हैं वो जानते हैं सब कुछ, लेकिन कुछ हमारे फ्रेंड ऐसे हैं कुछ जिनको इसके बारे में जानकारी नहीं है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी हेल्पफुल लगी हो। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।